हेलो फ्रेंड्स, मैं Mansi Maurya and now you are watching m.m Education YouTube channel. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हम class 12 बायोलॉजी का चैप्टर नंबर सेकंड पढ़ने जा रहे हैं। और यार चैप्टर नंबर सेकंड से मोस्ट आईएमपी कुछ एमसीक्यूज होंगे, ओके। और ये जो मोस्ट आईएमपी mcq हैं यार, ये आपके बोर्ड एग्जाम का ये जो टर्म फर्स्ट वाला एग्जाम होने वाला है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से हैं, सो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देखिएगा ज़रूर। और आपका टर्म फर्स्ट एग्ज़ाम काफ़ी ज़्यादा नज़दीक है। और हाँ, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि भाई part 7 है, है ना, part 7 है, it means हम पीछे के पार्ट पढ़ चुके हैं, है ना। और अगर अभी तक आपने नहीं देख रखा है then यार प्लीज़ एंड प्लीज़ जाके देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है, यहाँ ऊपर आई बटन में भी आपको लिंक देखने के लिए मिल रही होगी, आप जाके देख सकते हैं। इवन पूरी की पूरी प्लेलिस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आई बटन में भी आपको प्लेलिस्ट देखने के लिए मिल जाएगी, वहाँ से आप सारे आगे के पीछे के सारे वीडियोस देख सकते हैं। So don't worry about it. यहाँ पे part 7 पूरा आप देख के जाइएगा। तो हाँ, यहाँ पे मैं आपको एक और बात बता दूँ कि भाई ये जितने भी पार्ट हैं, हर पार्ट में हम एक टॉपिक कंसीडर कर रहे होते हैं, हर टॉपिक के कुछ मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन हम देख रहे होते हैं, ओके। जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने देखी थी भाई प्रॉपर्टीज़ ऑफ पॉलन ग्रेन्स, तो लास्ट वीडियो मीन्स part 6 में हमने ये सारे क्वेश्चन देख लिए थे जो कि प्रॉपर्टीज़ ऑफ पॉलन ग्रेन से बन रहे होते हैं, ओके। और सेम ऐसे टाइप में हम यहाँ पे आज कंसीडर करेंगे, हमारा टॉपिक होगा structure of pistil. So last तक बने रहिएगा। स्ट्रक्चर ऑफ पिस्टिल से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहे होंगे जो कि आपके बोर्ड के बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से होंगे, टर्म फर्स्ट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से होंगे, वो सारे क्वेश्चन हम यहाँ पे देखेंगे, ओके। बातें समझ में आती हैं? सो पिछले और अगले सारे वीडियोस देखिएगा। तो देखते हैं स्ट्रक्चर ऑफ पिस्टिल से कितने क्वेश्चन यहाँ पे बनते हैं। तो ये रहा आपका फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, what represents the female part of the flower. तो यहाँ पे कुछ आपको ऑप्शन दिए गए हैं, क्या एंड्रोसियम ऐसा रिप्रेजेंट कर रहा होता है, कोरोला, कैलिक्स, गाइनोसियम। देखो पूरा चैप्टर आपने पढ़ रखा है यहाँ पे, अब इतना तो आपको पता ही होगा, आप जरा आंसर बताइए। हाँ तो जी बिल्कुल बातें सही हैं, गाइनोसियम आपका फीमेल पार्ट को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, फ्लावर के फीमेल पार्ट को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। और ये जो आपका फीमेल पार्ट है गाइनोसियम, ये कंसिस्ट कर रहा होता है स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी, ये इतनी सारी चीज़ें, स्टाइल, ओवरी। और अब भाई यहाँ पे ओवरी लग गया है तो आपको वैसे भी ये सारी चीज़ें एकदम से रिमेंबर हो जानी चाहिए कि हाँ ये तो फीमेल पार्ट ही होगा। और मैं आपको यहाँ पे एक और बात बताऊँ जो कि हालांकि आपको पता ही होंगी, गाइनोसियम यार आपका नॉन मोटाइल होता है और एंड्रोसियम ये आपका मोटाइल होता है। एंड्रोसियम क्या होता है, पीछे सारी बातें इसी के बारे में करते आ रहे हैं, एंड्रोसियम के बारे में ही, तो ये चीज़ें तो आपको पता ही होंगी, हालांकि मैं आपको बता देती हूँ भाई ये मोटाइल होता है। Okay, what does syncarpous means? Syncarpous means आप क्या समझते हो? क्या इसके कार्पसल्स फ्यूज्ड होते हैं, फ्यूज्ड कोरोला होता है, या फ्यूज्ड एंड्रोसियम, फ्यूज्ड सेपल, किसको हम सिनकार्पस बोलते हैं? ओके, तो ऑब्वियसली फ्यूज्ड कार्पसल्स को हम क्या बोलते हैं, सिनकार्पस। ओके, तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाता है ए। और question number thirteen, what is a pistil? Pistil भाई क्या है? आप जरा आंसर बताइए, क्या एंड्रोसियम है, गाइनोसियम है, स्टिग्मा है, ओवरीज है? देखो क्वेश्चन सारे एक ही टाइप के सारे क्वेश्चन हैं, लेकिन कैसे घुमा घुमा के पूछे गए हैं, किस टाइप से पूछे गए हैं, तो इससे आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है हर टॉपिक के क्वेश्चन से। ओके, हर टॉपिक के क्वेश्चन की आपकी प्रैक्टिस हो जाती है, इसीलिए मैं अलग-अलग टॉपिक भाई उठाती हूँ। हाँ, यहाँ पे आपने एक चीज़ें और देखी होंगी भाई, 51 से हमने स्टार्ट किया है और हम यहाँ पे क्वेश्चन देखेंगे 51 टू 60। सो यार इसके पीछे के सारे वीडियो जो हैं पीछे के पार्ट में हुए हैं, जिसमें हमने और कुछ टॉपिक उठाए हैं। ओके, तो वो सारी चीज़ें आप पिछले वीडियोस में देख सकते हैं। और मैंने आपको पहले भी बता दिया कि भाई डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है। ओके, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पूरे के पूरे चैप्टर की लिंक मिल जाएगी, जहाँ पे फुल चैप्टर एक्सप्लेन है, वो भी आप देख सकते हो। What is a pistil, तो यहाँ पे होप है आप अभी तक आंसर बता चुके होंगे, आंसर सोच चुके सोच चुके होंगे। तो pistil is the gynoecium, pistil is a free unit of the gynoecium. तो बातें ध्यान से सुन, तो बातें ध्यान से सुनिएगा, मैंने क्या बातें की हैं। Pistil is the free unit of gynoecium. हाँ, हालांकि गाइनोसियम है but free unit of gynoecium. Okay, आगे चलते हैं। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाता है बी। और now your question 54, how to identify the ovary. आप ओवरी को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, या आप, आप ओवरी को कैसे आइडेंटिफाई कर रहे होंगे? क्या मल्टीपल लेयर के कारण आप ये बातें जान पाएंगे कि हाँ यही ओवरी है? थिन एंड शॉर्ट होता है, क्या इसके कारण आप ये बातें जान पाएंगे कि ये ओवरी है? Long tube like structure, ovary में long long tube like structure होता है, क्या आप इससे ये बात जान पाएंगे कि ये ओवरी है, या फिर वेसल सोलन पार्ट की वजह से? तो हाँ जी बिल्कुल, यहाँ पे क्या होता है ओवरी में वेसल सोलन पार्ट होता है फ्लावर्स की ओवरी में। ओके, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सही होता है डी।
Now 55 question, what does the stigma do? Stigma क्या करता है भाई, स्टिग्मा का काम क्या होता है? 55 क्वेश्चन, यहाँ पे क्या एक कंपेबिलिटी टेस्ट करता है, सपोर्ट, कनेक्शन, रिप्रोड्यूस। यहाँ पे देखो सारे ऑप्शन चेक करा करिए, भले ही आप यहाँ पे ऑप्शन ए आपको देखते ही लग जाता है कि हाँ भाई ऑप्शन ए ही सही होगा, यही आंसर है, बट आप पूरे ऑप्शन चेक करा करिए। ओके, बी भी देखा करिए, सी, डी, सारे ऑप्शन, कितना भी आप 100% श्योर हो कि हाँ यही आंसर होगा, बट पूरे ऑप्शन देखा करिए आप ज़रूर। ओके, तो यहाँ पे आपका क्या आंसर हो जाता है? हाँ जी बिल्कुल, कंपेबिलिटी टेस्ट करता है। स्टिग्मा का काम क्या होता है? As you know, as you know pistil क्या क्या कंसिस्ट कर रहा होता है, stigma, style and ovary, style and ovary. और आपको डायग्राम भी पता है भाई, कुछ ऐसे डायग्राम होता है। हाँ मैं डायग्राम बहुत अच्छा नहीं बना पा रही हूँ, लेकिन हाँ ऐसे ही होता है, है ना, ऐसे। ओके, तो this is your stigma and it's a style, this is the ovary. तो यहाँ पे ये स्टिग्मा का काम क्या होता है, ये कंपेबिलिटी टेस्ट करता है कि भाई जो पॉलन आया है, जो पॉलन ग्रेन्स उड़ के आए हैं, क्या ये सेम स्पीसीज के हैं, क्या इसे स्टाइल में जाने देना चाहिए, ओवरी तक पहुँचने देना चाहिए कि नहीं जाने देना चाहिए। तो ये कंपेबिलिटी टेस्ट करता है। तभी जैसे कि यहाँ पे एक्चुअली होता क्या है, जो पॉलन आता है केमिकली कुछ बातचीत होती है ये पॉलन की स्टिग्मा की, तो स्टिग्मा ये रिकॉग्नाइज करता है, चेक करता है कि हाँ ये सेम स्पीसीज से है या नहीं है, ये कंपेब मतलब इसमें ये बातें हैं, कंपैटिबल है या कंपैटिबल नहीं है। तो हम ये बातें कह देते हैं कि हाँ भाई स्टिग्मा क्या करता है, कंपैटिबिलिटी टेस्ट करता है। यहाँ पे स्टिग्मा आता है, कुछ टाइम तक बैठता है, यहाँ पे केमिकली तरीके से कुछ बातचीत होती है, देन अगर स्टिग्मा को समझ में आता है भाई कंपैटिबल है, तो इसे स्टाइल के थ्रू, यहाँ पे ये जो स्टाइल है नेक लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने के लिए मिल रहा है, नेक लाइक स्ट्रक्चर जो देखने के लिए मिल रहा है यहाँ पे, इधर से होते हुए पॉलन यहाँ ओवरी में आ जाता है, यहाँ पे होते हैं एग, तो यहाँ पे होता है भाई क्या, डबल फर्टिलाइजेशन ओवरी में। आगे वो सारी बातें भी करेंगे, लेकिन अभी हम यहाँ पे क्या पढ़ रहे हैं भाई, स्ट्रक्चर ऑफ पिस्टिल पढ़ रहे हैं। तो स्ट्रक्चर ऑफ पिस्टिल से भी हमने कुछ क्वेश्चन उठाए हैं, तो स्ट्रक्चर ऑफ पिस्टिल को हम पहले क्लियर कर ले, पूरा एक अच्छे तरीके से पढ़ लें। स्ट्रक्चर ऑफ पिस्टिल से जो क्वेश्चन बनते हैं पहले हमारे वो क्लियर हो जाएं, देन हम इसकी प्रॉपर्टीज़ को भी पढ़ेंगे, जैसे हमने पॉलन ग्रेन्स की प्रॉपर्टीज़ को पढ़ा था, है ना। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सही होता है ए। आगे चलते हैं, 56 stigma, stigma are free in hibiscus, क्या ये बातें सत्य हैं या असत्य हैं या सही हैं या गलत हैं? तो आप ज़रा बताइए कि स्टिग्मा जो होता है वो हिबिस्कस का, तो ये बातें ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे क्या होता है भाई, ये चीज़ें गलत हैं। क्या आपने ऐसा कभी देखा है? मतलब आप देखे होंगे भाई, हाँ ये बातें भी आप देखे होंगे कि देखो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि इसका स्टिग्मा जो हो वो फ्री ही हो, फ्री भी हो सकता है एंड बंच में भी हो सकता है, maybe it's free, maybe it's bunch, maybe it's in bunch. Okay, तो ऐसा भाई कोई कंपलसरी है नहीं कि, तो ये बातें पूर्ण रूप से सही नहीं होती हैं, तो यहाँ पे हम फॉल्स कर देंगे, ऑप्शन बी सही है। आगे चलें, 57, in which condition should the ovaries be free. कौन सी कंडीशन में भाई ओवरी ऐसी फ्री होती हैं? तो यहाँ पे सिनकार्पस तो वहाँ पे आपने देखा ही था भाई, वो इस केस ओवरी के लिए था ही नहीं। एपोपोटसिस, एपोकार्पस, एडिफेलस, सिनकार्पस तो हम पहले से ही हटा दिए। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या सही होगा? बी सही होगा, एपोकार्पस हम बोलते हैं। देखो कहीं ना कहीं आपको नाम से ही सारी चीज़ें समझ में आती हैं। ओके, आगे चलते हैं। यहाँ पे आपका ऑप्शन क्या सही हो रहा है, आंसर क्या होगा? एपोकार्पस होगा और ऑप्शन ऑप, और ऑप्शन आपका होगा बी, है ना। चीज़ें क्लियर होती हैं। What are locules? Locules क्या होते हैं भाई? लोक्यूल्स देखो, लोक्यूल्स क्या होते हैं मैं आपको बताऊं। ये जो ओवरी होती है, फ्लावर्स की जो ओवरी होती है, अभी मैंने आपको दिखाया, ओवरी में एक्चुअली कुछ चैम्बर प्रेजेंट होते हैं। ओवरी में कुछ चैम्बर प्रेजेंट होते हैं जिन्हें हम क्या बोलते हैं? लोक्यूल बोलते हैं। ओके, तो यहाँ पे क्या होल्स को बोलते हैं, वॉल को, चैम्बर को, ओवरी को। तो यहाँ पे होल्स होगा नहीं, वॉल्स एंड ओवरी की ही हम बात कर रहे हैं कि ओवरी में ही प्रेजेंट होते हैं चैम्बर। तो आपका ऑप्शन सही हो जाता है सी, ऑप्शन सी आंसर आपका सही है, chamber. 59 question, what is placenta? Placenta क्या होता है भाई? प्लेसेंटा देखो मैं आपको बताऊं कि ये जो ओवरी होती है, ओवरी एक पेरेन्काइमेटस टिश्यू को बनाती है। ओवरी में क्या होते हैं? पेरेन्काइमेटस टिश्यू होते हैं। तो उस टिश्यू को हम किस नाम से जानते हैं भाई? प्लेसेंटा के नाम से जानते हैं। कौन से टिश्यू को भाई? पेरेन्काइमेटस टिश्यू। कैसा टिश्यू? पेरेन्काइमेटस टिश्यू को हम किस नाम से जानते हैं? प्लेसेंटा के नाम से जानते हैं। And obviously it's also part of ovary. Okay, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन क्या सही हो जाता है भाई? बी, ऑप्शन बी सही है। एंड ये बातें आपकी होती हैं ख़त्म। एंड क्वेश्चन नंबर 60, पेपावर। पेपावर क्या है? कि पेपावर क्या है वो तो ठीक है, पेपावर मीन्स कैसा होता है। यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन में कुछ बातें देखने के लिए मिल रही हैं। क्या एपोकॉर्पस होता है, क्या एडेल्फस होता है, क्या सिनकार्पस होता है, क्या एपोपोटोसिस होता है। तो यहाँ पे ये जो पेपावर है, ये कैरेक्टर, ये कैरेक्टर, ये कैरेक्टर इससे मैच नहीं कर रहे हैं। इसमें ऐसा कोई कैरेक्टर नहीं होता है पेपावर में। ओके, पेपावर में ऐसा कोई कैरेक्टर नहीं होता है। तो यहाँ पे जो सिनकार्पस है, एक्चुअली पेपावर का जो, अ, कार्पसल्स होता है, पेपावर के जो कार्पसल्स होते हैं वो आपस में फ्यूज़ होते हैं। पेपावर के कार्पसल्स आपस में फ्यूज़ होते हैं, तो हमें पता है कि भाई अगर कार्पसल्स फ्यूज़ हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं, सिनकार्पस बोलते हैं, है ना। पीछे भी बातें करके आए हैं कि सिनकार्पस हम किसे बोलते हैं। तो पेपावर का कार्पसल्स फ्यूज़ होता है, दैट्स वाई हम यहाँ पे क्या बोल देंगे कि ये भाई कैसा होता है, ये सिनकार्पस होता है। ओके, और पेपावर जैसा कि मैंने आपसे शुरू में बात की थी भाई, पेपावर क्या है, papaver is a types of flower. Papaver क्या है भाई, फ्लावर है। तो बातें ध्यान दीजिएगा। एंड ये कैसा होता है, नेचर कैरेक्टर इसमें कौन से होते हैं, ये सिनकार्पस होता है। एंड यहाँ पे आपका ऑप्शन सही होता है सी, पेपावर कैसा होता है, syncarpous. Papaver is a flower. So friends आज की वीडियो में बस इतना ही, एंड मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। If you want to more videos, so friends like and subscribe m.m Education YouTube channel, and thank you, thank you for watching this video. Bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट के साथ। ओके, part 7 होगा हमारा यहाँ पे, और part 7 में हम एक अलग टॉपिक देख रहे होंगे। सो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो जिससे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें और आप देख सको। Okay, bye bye.